सब्सक्राइब बटन और नोटिफिकेशन बैल को ओन करना न भूलें इससे आपको हमारे चैनल से जोड़े सभी नए अबडेट मिलते रहेंगे नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल सनातन ग्यान मन्थन में आप सभी के सांथ वा प्यार के लिए सादर धन्यवाद आशा करती हूँ आप सभी को मेरे द्वारा बनाई गई वीडियो पसंद आ रही होंगे मेरा उद्देश हिंदू धार्मिक कथाओं का ग्यान आप सभी तक पहुँचाना है तो इसी तरह हमारे सभी वीडियो को अंत तक जरूर देखिए वबने रहे हमारे चैनल पर और जुड़े रहे अपनी धर्म और संस्किती के साथ फ्रेंट्स आज में आप सभी के लिए माता रानी के एक और रूप त्रपुर सुंदरी के जन्म से जुड़ी कथा को लेकर आई हूँ आज हम जानेंगे कैसे मिला माता को त्रपुर सुंदरी नाम तो चलिए शिरू करते हैं आज की इस पावन कथा को गुप्त नवरात्री का तीसरा दिन आद्ध महा विध्या त्रपुर सुंदरी का होता है देवी त्रपुर सुंदरी अनुपम सौंदर्य भक्तों को अभै प्रदान करने वाली योवन युक्त और तीनों लोकों में विराजमान है और उन्हें कई नामों से जाना जाता है अपनी सुंदर्ता और मोहकता से देवा सुर संग्राम में असुरों को वश में कर लिया था कहते हैं कि त्रपुर सुंदरी की आरादना करने वाले भक्तों को लोकिक और पार लोकिक शक्तियां प्राप्त होती हैं देवी पुराण में माता की बहुत सी शक्तियों के बारे में बात की गई है यह सिर्फ तंत्र साधना के लिए ही नहीं बलकि सुंदर रूप के लिए भी विख्यात हैं आये जानते हैं इनके सुरूप और इनके पीछे जुड़ी पौराण कथा के बारे में देवी तृपुर सुंदरी शांत मुद्रा में लेटे हुए सदा शिव की नाभी से निर्गत कमल आसन पर विराजबान हैं चतुर भुजी भुजाओं में देवी के पाश, अंकुष, धनुष और बार हैं देवी के आसन को ब्रह्मा, विश्नु, शिव और यम्राज अपन मस्तक पर धारन करते हैं, देवी तीन नेत्रों से युक्त और मस्तक पर अर्ध चंद्र धारन करती हैं, देवी तृपुर सुंदरी अपने भक्तों की हर प्रकार की मनुकामरा को पूरी करती है, उनकी हर विपत्ति को दूर करती है और उन्हें अभय प्रदान करती है, कहा जाता है कि देवी तृपुर सुंदरी की फूजा करने से आत्मिक बल यश और कीर्थी की प्राप्ति होती है पौराणिक कथाओं के अनुसार देवी तृपुर सुंदरी के उत्पत्ति का रहस्य सती वियोक के पश्चाद भगवान शिव सर्वदा ध्यान मगन रहते थे उन् तारका सुर ब्रह्मा जी से वर प्राप्त किया था कि उसकी मृत्यू शिव के पुत्र द्वारा ही होगी समस्त देवताओं ने भगवान शिव को ध्यान से जगाने के लिए काम देव और उनकी पतनी रती देवी को कैलाश भेजा काम देव ने कुसुम सर नमक मोहिनी बान स भगवान शिव पर प्रहार किया परिणाम सुरूप शिव जी का ध्यान भंग हो गया देखते ही देखते भगवान शिव के तीसरे नेत्र से उत्पन क्रोध अगनी ने काम देव को जला कर भस्म कर दिया काम देव की पतनी रती द्वारा अत्यंत दारून विलाब करने पर भगवान शिव ने काम देव को पुना द्वापर युग में भगवान क्रिश्न के पुत्र के रूप में जन्म धारन करने का वर्धान दिया और वहां से अंतरध्यान हो गए सभी देवता और रती के जाने के पश्षाद भगवान शिव के एक गण द्वारा काम देव की भस्म से मूर्ती निर्मित की गई और उस निर्मित मूर्ती से एक पुरुष पैदा हुआ उस पुरुष ने भगवान शिव की इस्तुती करी इसके भगवान शिव द्वारा उ यंकर उत्पात मचाने लगा। देवराज इंद्र के राज्य के समान ही भांडा सुर ने स्वर्ग जैसे राज्य का निर्मान किया तथा राज करने लगा। तदंतर भांडा सुर ने स्वर्ग लोक पर आकर्मन कर देवराज इंद्र और स्वर्ग राज्यों को चारो और से घ किया। दीवाज इंद्र ने देवी की आरादना की और देवी ने त्रपपुर सुंद्री स्वरूप में प्रकट होकर भांडा सुरका वदकर देवराज पर कृपा की और अगर आप और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शियर करें और ऐसी ही और भी धार्मिक कताओं के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल सरातन ज्यानमंतन को और फेस्बूक पर फॉलो करें हमारे पेच को धन्यवाद दोस्तों